है नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the big bull 420 पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले Nifty और Banknifty के बारे में। एग्जैक्टली हमें Market में कल किस प्रकार का अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, आज का Market कैसा रहा है, इसकी थोड़ी सी मैं बात करूंगा। सबसे पहले Banknifty में, Banknifty एक आज का एक गैप डाउन Market ओपन होते से Market ने गैप फिल किया। गैप फिल अप होते से Market बहुत अच्छा खासा आपको बेरिश शो होता हुआ मिला। फर्स्टली Market क्या किया, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम का अगर कैंडल में लगाऊंगा, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम के अंदर पूरा Market रहा। Banknifty को समझने का सबसे आसान तरीका है, Banknifty का चार्ट जो है पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर लगा लेता हूँ, सारे लेवल से एक बार हटा देता हूँ। फर्स्ट पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम का ये कैंडल है, इसी कैंडल का अगर मैं हाई मार्क्ड कर दूँ, इसी कैंडल का लो मार्क्ड कर दूँ, तो आपको यहाँ बहुत अच्छे समझ में आएगा कि Market लगभग लगभग जो है आधा दिन अपने पहले पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम के कैंडल के अंदर ही रहा। लगभग बारह बज के पैंतालीस मिनट तक की जितने कैंडल्स थे वो सारे कैंडल्स जो है पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम का जो फर्स्ट कैंडल था उसी के अंदर Market जो है कंसोलिडेशन दिया, उसके अलावा Market नहीं गया। और जैसे ही अगर आप नोटिस करेंगे बारह बज के पैंतालीस मिनट का, बारह बज के पैंतालीस मिनट बाद अगर यहाँ नोटिस किया जाए, एक ब्रेकडाउन कैंडल था, एक बजे का ब्रेकडाउन कैंडल था। उसके बाद अगर आप Market को देखोगे तो काफ़ी अच्छा उसके बाद ब्रेकडाउन के बाद Market पानी पानी होता हुआ मिला। <clears throat> मतलब आज का एक्सपायरी ट्रेड हम किस प्रकार कर सकते थे यहाँ पे, आज का एक्सपायरी ट्रेड एग्जैक्टली आप नोटिस करेंगे पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम का Market का ये कैंडल का ब्रेकडाउन पे ही Market का एक एक्सपायरी ट्रेड किया जा सकता था। टेक्निकली चार्ट्स में हाल फिलहाल में टेक्निकल एनालिसिस की आउट कोडिंग तो अपन यही बोल सकते हैं कि ये एक अच्छा ट्रेड यहाँ पे बन सकता था। बाकी लाइव में अपनों ने Market में प्रॉपर ट्रेड यहीं से एग्जीक्यूशन किया पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर कि Market ने क्या किया भैया, यहीं से अपनों ने पुट ना एग्जैक्टली यहाँ से नहीं, अपनों ने Market का पुट यहाँ से एग्जीक्यूट किया एग्जैक्टली। अगर बात की जाए अपने लाइव स्ट्रीमिंग पे, हम्म, ठीक है जी, अपनों ने अपने लाइव स्ट्रीमिंग पे अराउंड जो अपना पुट एग्जीक्यूशन दिया वो यहीं कहीं दिया था, ठीक है। सो ऑल ओवर काफ़ी अच्छा आज का Market रहा है, बहुत शानदार Market रहा है। एट द एंड भी Market गिरा, अपना Market को लेके बेरिश व्यू ही था। थ्री पी एम एक जो कैंडल आता है, अगर उस कैंडल की बात करूँ वो यहीं कहीं रहेगा, देखिएगा, ठीक है। एग्जैक्टली थ्री पी एम अपना बेरिश व्यू था, Market ने थ्री पी एम पे एक स्पिनिंग टॉप जैसा कैंडलस्टिक पैटर्न हमारे को जो है बना के दिया, ठीक है। इस प्रकार का एक कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया। लेकिन अगर नोटिस किया जाए यहाँ पे थ्री पी एम के बाद ही Market डायरेक्टली फॉल हो गया। हालांकि प्रीमियम मुझे जहाँ तक पता है मूवमेंट नहीं आया होगा, आउट ऑफ द मनी का प्रीमियम अपनों ने लिया था चालीस हज़ार चार सौ राउंड्स का जो है प्रीमियम पुट कर लिया था उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पे। तो ऑल ओवर Market का व्यू अच्छा रहा, लेकिन प्रीमियम थोड़ा सा गलत चुना। लेकिन हाँ, Market आज का Banknifty काफ़ी सुपर रहा। जो लाइव स्ट्रीम में जुड़े होंगे हमारे साथ उन सभी को बहुत सॉर्टेडली पता है कि भाई आज का Market अपने लिए किस प्रकार का रहा है, बहुत अच्छा रहा है। डे टाइम फ्रेम पर क्या हालचाल हो रही है, अगर इसकी थोड़ी सी बात की जाए, यहाँ Market काफ़ी अच्छा बुलिशनेस देने का ट्राई किया। आज का Market अगर फ्लैट या गैप अप ओपन होता अपन एक बुलिश व्यू के लिए तैयार थे। गैप डाउन ओपन हुआ, Market में अपनों ने क्या किया, वेट एंड वॉच किया, सारे trades प्रॉपर पेशेंस के साथ अपनों ने एग्जीक्यूशन दी, क्योंकि Market एक, Market एक गैप डाउन ओपन दिया है।
ठीक है, हाल फिलहाल में हमारे लिए मार्केट किस प्रकार रिएक्ट कर सकता है। देखो दोस्तों, मार्केट में आज का जो डे लो है वो एग्जैक्टली हमारा एज ए सपोर्ट रिएक्ट होगा। आज का डे हाई एग्जैक्टली हमारे लिए रजिस्ट होने ही वाला है, बहुत क्लियर है। अगर इसी को पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर लेके चलें तो क्या पॉसिबिलिटी, कल का मार्केट में देखना चाहूँगा किस प्रकार का मार्केट होता है, क्योंकि आज का मार्केट एक अच्छा बेरिश मार्केट रहा है। इसको अगर मैं बेरिश मार्केट बोलूँ तो इसमें कोई दो राय नहीं है। आज का मार्केट एक अच्छा बेरिश मार्केट रहा है। कल का मार्केट में इंटरेस्टेड रहूँगा कि भैया मार्केट करता क्या है, क्योंकि अगर मार्केट या तो ये रिट्रेसमेंट कैंडल हो सकता है या रिजेक्शन कैंडल हो सकता है। हाल फिलहाल के लिए तो मैं इसे एज अ रिजेक्शन कैंडल ले रहा हूँ, लेकिन देखते हैं कल का मार्केट क्या करता है। ठीक है, कल का मार्केट का व्यू है। कल एक दिन अपन मार्केट को थोड़ा सा वॉच करेंगे। वैसे भी कल जो है फ्राइडे मार्केट है, Friday market by the way momentum बड़े होते नहीं है, साइडवेज होते हैं। Nifty Banknifty में ऑप्शन बायर्स के लिए मार्केट साइडवेज रहता है फ्राइडे का, क्योंकि एग्जैक्टली आज एक्सपायरी था, आज मोमेंटम भरा मार्केट, कल एक जो है साइडवेज मार्केट का अपन उम्मीद लगा के रखते हैं, याद रखिएगा। सो कल का मार्केट के लिए लेवल्स कौन से वाले हमारे लिए होने वाले हैं एग्जैक्टली देखो, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद चालीस हज़ार तीन सौ बारह का स्टॉप लॉस है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो चालीस हज़ार तीन सौ बारह का एक लेवल है, सॉरी ठीक है ना, एक लेवल है, ये रहा forty thousand three hundred and twelve का लेवल है। अगर मार्केट इसे ब्रेकडाउन करता है डायरेक्टली चालीस हज़ार सत्तर, फोर्टी थाउजेंड सेवेंटी तक के लिए टारगेट हमारे लिए Banknifty में बनते हैं पुट साइड के लिए ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन। ठीक है, फ्लैट टू गैप डाउन होता है मार्केट में, सेलिंग अपन हाल फिलहाल में रखेंगे, क्योंकि अगर गैप डाउन हुआ तो सेलिंग है, फ्लैट होकर मार्केट ब्रेकडाउन किया तो सेलिंग है। अब बाइंग कब करेंगे मार्केट में एग्जैक्टली देखो, बाइंग लेवल मेरे पास तो हाल फिलहाल का सिर्फ एक ही है, वो है चालीस हज़ार पाँच सौ। अगर मार्केट गैप अप होता है या थोड़ा सा फ्लैट ओपन होकर कंसोलेशन देखिए अपर साइड ब्रेकआउट देता है फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड का, तो मार्केट में कहीं ना कहीं बाइंग है। उसके पहले मैं मार्केट में बाइंग लेके नहीं चल रहा हूँ। हाल फिलहाल में मार्केट इस प्रकार से एक रेंज में भी आई थिंक चल रहा है, अच्छा खासा रेंज चल रहा है। टेक्निकली इस प्रकार रेंज को मार्केट फॉलो कर रहा है। सो देखते हैं कल का मार्केट हमारे लिए किस प्रकार का रहता है। इसी एनालिसिस के बाद जो है मैं Nifty फिफ्टी का एनालिसिस करना चाहूँगा। Nifty फिफ्टी के क्या हाल चाल है। सो दोस्तों देखो, Nifty का अगर एनालिसिस किया जाए, एक सेकंड गाइस, Nifty फिफ्टी का अगर एनालिसिस किया जाए, आज आपको जो एग्जैक्टली मार्केट के लेवल्स वगैरह दिए थे, मार्केट उन्हीं लेवल्स पे प्रॉपर काम किया है। इसी को पाँच मिनट टाइम फ्रेम पर लगा देता हूँ मैं, ताकि थोड़ा समझने में आसानी हो। ठीक है, ओके। Nifty के फर्स्ट ऑफ ऑल सारे लेवल्स हटा देता हूँ, डे टाइम फ्रेम पर Nifty को ले लेता हूँ। Nifty वापस बेरिशनेस अपना चालू कर रहा है। ओके, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर Nifty को लिया जाए तो आज का मार्केट का क्या व्यू निकल रहा है। देखो दोस्तों, बहुत क्लियर मैं Nifty का आपको सपोर्ट बता देता हूँ। Nifty का एक सपोर्ट है, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, लिख लीजिएगा सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का। कितने का है भैया, आपको भी नज़र आ रहा होगा, सत्रह हज़ार तीन सौ का Nifty का एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। इसके बीच में एक बार ब्रेकडाउन दिया था Nifty, लेकिन वापस मार्केट रिटर्न हो गया था, फेक फॉल्स ब्रेकडाउन निकला था। मतलब ऑल ओवर हमारे पास 17,300 का Nifty का बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर मार्केट इसे ब्रेकडाउन करता है तो मार्केट कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छी सेलिंग दिखाता हुआ मिलेगा। फर्स्ट टारगेट 17,250 रख लेंगे, सेकंड टारगेट 17,250 के नीचे डायरेक्टली 17,200 तक के रहेंगे। ठीक है, ये भी एक काफ़ी अच्छी नेगेटिविटी शो कर रहा है हाल फिलहाल के कॉन्सेप्ट के चलते। इसमें दो लेवल्स में आपको दे रहा हूँ, ब्रेकडाउन ब्रेकडाउन खेलेंगे, ब्रेकआउट ब्रेकडाउन खेलेंगे इस पर्टिकुलर Nifty में। और एक लेवल है आपके लिए 17,345 का लेवल है। अगर मार्केट क्या होता है, फ्लैट ओपन होता है या गैप अप ओपन होता है, दोनों कंडीशन में अगर मार्केट जो है 17,345 का लेवल ब्रेकआउट करता है, रिट्रेसमेंट पे अपने काफ़ी अच्छा कॉल एंट्री ले सकते हैं। फ्लैट ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होता है, मार्केट में ब्रेकडाउन का ट्रेड करेंगे। अभी हाल फिलहाल में मार्केट का ये रेंज है, काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन रेंज है। तो दोस्तों I hope आपको मेरा व्यू अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो पे एक कमेंट और इस वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार बने तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लीजिएगा। कल मॉर्निंग 9 बजे इसी चैनल पे लाइव में मिलेंगे, तब तक के लिए ध्यान रखिए, मस्त रहिए और जुड़े रहिए the BIG BULL 420 के साथ। मिलते हैं जल्दी मॉर्निंग लाइव में।